आज असनी करना है एलेक्ट्रिक फील्ड ते एक्पॉस्टीव चाजिए एक पॉस्टिव चार्ज ये students बिसकस करांगे एक जिदे नल बाकी positive charge जड़े ने वो इना दे दूर जा रहे ने पहले एक example नल समझिए magnets दे example नल for example एक north pole है magnet दा दूजा भी एक point A है for example a point A है जित्थे मैं A छोटा एक magnet रखता उनसा नों पता है इना ने force feel करनी है यह दूर दूर जान दी कोशिश करनगे जड़े एरो नाल असी दस्या गया है उन जे इस point तो मैं ए मैगनेट remove कर दवां हटा दवां ता इस magnet करण उथे कोई चीज रवेगी इदे करण उथे कोई असर होएगा दो मिनटे दिवारे सोचो याने कि एथे मैं remove कर लिया हूं क्या इस magnet दवा एथे कोई भी प्रभाव नहीं है क्योंकि magnet दवा चुक्या गया सर मैं कि पुछ रहे है magnet remove दवा मतलब की है गा कि point एथे हूं कुछ भी नहीं रिया क्या इथे स्विच दे सामनाल magnet force लग रही है याने कि जे magnet रखोगे ते force ओनो जाएगी जे हटा दोगे ते हूं कोई force फील नहीं है इथे कोई चीज है यह नहीं दिवा रहे हूं चार्ज दे सामनाल समझिए कि प Been I gameない कोईशन एक क्य्म सेम एक क्यों चार्ज है एक के झोटा चार्ज अक्या आया फोर्स फील कर देने इन्नू जे चार्ज नो रिमूओव कर लिय जाए ता जिधे चार्ज रिमूव कर लिया त इस दे कारण इस बड़े चार्ज दे कारण इस जग़ा कुछ है कि नफिंग if charge is removed इस point ते कुछ भी नहीं रहा यही कर लागी क्या switch है क्या ज़े असी charge रखांगे ते force field होगी कि ज़े खटाता वाँगे ते उते कुछ भी नहीं रहा तो एज यडे सारे दिमाग चे concept आ रहा है कि नहीं सर कुछ तो प्रवाव इते होंदा ही है ज़े असी charge पाने है तो प्रवाव फिर महसूस होंदा है तो उस चीज नूँ असी केंदेने electric field समझ दें है एक example ना लो this something which is present at point A is called electric field एज रधार दमाग चे आ रहा है कि field है एक force field है ज़े कारण ओ चार्ज दे आवले दौले होईगी कोई charge है Q तो दे वाले दौले एक force जरूर होईगी जी मैं gravity दी force में सूस करते सी gravitation field डिसकस करते सी ओस साब ना ली Q charge दी भी एक field हून दी है पामे charge होवे ना होवे जे तुसी उद फिल्ड चे कोई charge पान दे हो हून ए force field करेगा ठीक है जिद्दा आज सी ग्रेविटेशन फिल्ड नूँ समझा सी तब ये field off नहीं हो जानी जे चार्ज अगले ये रहेगी ये लग गल है तुसी चार्ज पाऊगे ते फिल कर सकोगे force नूँ फिर तुसी measure कर सकते हो आज ही पाल लेने हैं The Q charge produces an electric field everywhere in the surroundings एक Q charge जड़ा हैगा एक अपनी surrounding आसे पासे आले दोले एक electric field generate करता है produce करता है When another charge is brought at some point in the surroundings of charge Q जदो कोई Q charge इस surrounding area जिते दी electric field already है ओथे रख्या जानदा है electric field of charge Q acts on it and produces a force एजड़ी electric field हैगी है एज़े दिनाल एज़े दे एक्ट कर दी है ते फिर ओफोर्स महसूस होन दी है ता इदा मतलब एज़े नहीं कह सकते कि ते ज़े चार्ज चुक लिए तो कुछ ही भी नहीं रहा ना electric field रहेगी ज़े कोई चार्ज लेके आओगे फिर उस चार्ज नो उस electric field दे कारण force महसूस होईगी उन इननों define की तक तक गया है physics जो ओ थोड़ा देख लेने ने mathematically देख लेने ने पहले उन ए में q charge रख्या है ठीक है और suppose को एक point surrounding दे में ले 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 आ ठीक है और इननों कहन दे ने point A ठीक है ज़े पिछले exam ले जब यही point A ले रहे हैं ज़ेगा r distance का q charge दो एक q charge main है इदे कारण उनसा नों पता है एक electric field है पर उननों mathematics के लिए कितना लिखी है तो दे वास्तियस की कार रहे है एक यूनिट चार्ज यूनिट चार्ज दा मतलब वेटा है यूनिट चार्ज दा मतलब है जिदी value होए 1 हुन सानू यह था पता ही है कि यह थे कूलंब लोला सकते हैं 1 unit charge होए एक q होए ते सानू पता है कि q into 1 divided by r square हो जाएगा ठीक है तो यह सी कमांगे electric field is force experienced by a unit charge due to charge q at a distance r electric field क्या है जो unit charge को force महसूस होती है एक unit charge को जो force महसूस होगी उसको हम electric field बोलेंगे mathematically कैसे पहले कूलंब लगा दो 1 unit charge इतर रखो f is equal to k into q into 1 क्योंकि 1 है ना charge तो unit है यह तो पता है और यह r square इसको generally रखा q और r square को कोई भी value डाल सकते हैं मैं एक mathematically 1 को अगर नीचे ले जाओ तो कोई फर्क पड़ेगा वैसे तो 1 से कोई फर्क नहीं पड़ेगा बट ऐसे ही लिखने के लिए जिससे हमें definition में याद हो यह charge हो है वह ने नीचे ले गया 1 को यहाँ ले गया is equal to k q by r square यह जो चीज निकल रही है what is this this is force experienced by a unit charge इसको हम बोल देते हैं electric field electric field क्या हो गई force ही है but per unit charge एक unit charge बटा में जा रहा है ऐसे हम define करते है mathematically दुबारा से पढ़िए electric field जैसे इस charge की electric field निकाल लिए हो यहाँ पर तो क्या होगी वो होगी force experienced by a unit charge एक unit charge को कितनी force लगेगी due to charge q at a distance r वो हम calculate कर सकते हैं force unit charge में इतनी experience हो जीए k q by r square और इस force को हम electric field बोलेंगे this force is called electric field due to charge q at point a देखिए तो अब electric field की अगर बात करें इस charge की electric field की बात करें surrounding में होगी अब कोई भी point बताईए मुझे point a पर अगर आपको electric field बतानी है तो मुझे महाँ पर unit charge रख दूँगा और electric field कितनी बोलूँगा force experience by unit charge कितनी हो जाएगी k q इसकी value divided by जो भी distance है यहाँ पर r1 है तो r1 square कर दिया यहाँ पर क्या होगा sir k q electric field की बात हो रही है यह unit charge experience करेगा force को r2 square क्योंकि r2 distance था यहाँ पर क्या होगा यहाँ पर a point पर अगर मैं unit charge रखता हूँ एक unit charge रखता हूँ one का तो उस पर जो force लगेगी वो electric field कलाएगी और उसकी value ऐसे calculate कर सकते हो इससे फायदा क्या होगा electric field concept से इसने हमें बता दिया कि किसी भी point पर एक unit charge पर कितनी force लगती है अगर मुझे एक unit charge पर force पता लग जात है तो क्या मैं 2 unit पर कितनी लगेगी यह बता सकता हूँ क्या 3 unit पर कितनी यह बता सकता हूँ देखिए example से हमें पता है force experienced by unit charge इसको electric field बोला है वो इतनी निकल रही है इस case में कितना r distance से square होगा ठीक है अगर यह दो unit charge होता तो क्या सर एक unit पर जब इतनी लग रही है तो दो unit पर just इसको multiply कर दीजिए यहां दोबारा kq by r square नहीं लिखा क्योंकि यह तो e ही है तो मैंने लिख दिया e into 2 तीन unit होगा तो तो तीन अगर कोई random charge होता है कोई test charge होता है q तो उस पर कितनी होगी sir just multiply by it यानि कि हमें अगर कोई भी force experience निकालनी हो किसी point पर और हमें electric field पता हो तो just जो charge रखा गया है उसे multiply कर दीजिए तो आपको force का अंदाजा हो जाएगा कि कितनी force वो experience करेगा charge यानि कि mathematically force जो होगी वो होगी electric field अगर आपको पता है और q पता है जो charge यहां पर रखा जा रहा है ठीक है तो वो आपको q से multiply कर दीजिए तो वो force निकलाएगी कि इस charge पर कितनी force निकलेगी अगर दूसरी तरह से याद करना है q को इस तरफ ले जाएए force divided by q, force per unit charge विल भी electric field इस तरह से भी निकाल सकते हो क्या ये कुछ नई चीज़ सीखी थोड़ा सा coulomb law याद कीजिए coulomb law में हम करते थे force is equal to k q q divided by r square यादि की q1 q2 की जगा मैंने यहाँ पर q और q ले लिया सपोस कर लिजिए यहाँ पर q charge है और q और ये r distance है तो बोल सकते हैं आपके से इतनी force experience होगी ठीक है अगर इस q को दूसरी side ले जाओ नीचे आ जाएगा ये क्या बन गया k q by r square ये क्या है electric field ही तो है इसलिए हमने इसको इस तरह से mathematically समझ लिया तो electric field क्या होगी कोई भी force experience होगी है दो charges के बीच में तो जो दूसरा charge है जहाँ पर आपको electric field निकालनी है उसको बस divide कर दीजिए force से तो आपको electric field एक unit charge पर मिल जाएगी अगर for example electric field का formula याद रखना है electric field होता है force by q यानि कि इसके unit क्या हो जाएंगे unit क्या हो जाएंगे unit हो जाएंगे force के होते हैं newton और charge के होते हैं coulomb n divided by c n c minus 1 भी लिख सकते हो आपकी मर्जी है तो newton पर coulomb होता है यानि कि force per unit charge इस हिसाब से हमारी definition fix हो जाती है तो यानि कि अगर हमें बोल रहा है q charge है उसके कारण यहाँ पर suppose करो r distance है और e दिया हुआ है इस point पर point a पर e दिया हुआ है that is 4 into 10 raise to power 5 newton per coulomb ठीक है यह दिया हुआ है this is given ऐसे तो हमसे question पूछ रहा है what will be the force experienced by options में a one unit charge एक यूनिट चार्ज पर कितनी force लगेगी बी टू यूनिट अफ चार्ज कितने होगी c 10 unit of charge याने कि 10 coulomb जैसे हम बताना चाहते है 10 coulomb उसको कितनी force लगेगी तो अगर हमें electric field पता है हम इस formula को use कर सकते है 10 raise to power 5 4 into 10 raise to power 5 is equal to force यह तो निकालनी है और charge हमें दिये हो है पहले case में क्या हो जाएगा यह तो मूझ जमानी कर सकते हैं पहले case में one हो जाएगा तो सरीत नहीं होगा force 2 होगा तो double हो जाएगा 10 होगा तो 10 से multiply हो जाएगा तो simply हमारा answer निकलाएगा यह आप question खुद भी कर सकते हैं अगर इसलिए हमने एक value क्यों लिख लिख ली है general value तो इसमें कोई value डालेंगे निकल जाएगा आपको electric field से just उस charge को multiply कर देना है तो force automatically निकल जाएगी झालेंगे लिख टुएट झालेंगे काईगा थाएगी